गुड मॉर्निंग बच्चों। कल हमने बात की थी फ़र्स्ट लेसन बिटिया के लिए, अपने बिटिया के लिए। इसमें मैंने आपको कुछ क्वेश्चन आंसर बताए थे, ठीक है? अपोजिट बता, ये विकल्प बताए थे। उसके बाद में कुछ क्वेश्चन भी लिखवाए थे मैंने, तीन क्वेश्चन अपने हो चुके थे। फोर्थ वाला क्वेश्चन है, लिखिएगा, अपने नोटबुक में लिखिएगा। कविता में आए किन्हीं दो बिंबों का भाव स्पष्ट करना है, ठीक है? इसका आंसर लिखिएगा। दो बिंब अपन कविता में से कोई सा भी ले सकते हैं। मैंने लिया है सूरज व तारे, तो दो भी मैंने लिए हैं सूरज और तारे। सूरज में लिखना, सूर्य को सूर्य को कविता में, सूर्य को कविता में लाल गेंद का बिंब माना है। सूर्य को कविता में लाल गेंद का बिंब माना है, क्योंकि जब सूर्य उदय होता है, क्योंकि जब सूर्य उदय होता है तब वह एक लाल गेंद के समान लगता है, तब वह एक लाल गेंद के समान लगता है। और हमारी ओर, और हमारी ओर लुढ़कते हुए आ रही है, और हमारी ओर लुढ़कते हुए आ रही है, ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा प्रतीत होता है। तारों में लिखना, तारों को कविता में जरतारी टोपी बताया गया है। तारों को कविता में जरतारी टोपी बताया गया है, क्योंकि रात को सोते समय, रात को सोते समय बिटिया ने जिन तारों को देखा था, रात को सोते समय बिटिया ने जिन तारों को देखा था, वे तारे छोटे तालाब में इस प्रकार चमक रहे थे जैसे तारों से जड़ी टोपी है। तारे छोटे तालाब में इस प्रकार चमक रहे थे जैसे तारों की जड़ी टोपी है।
और सुबह होने पर वह, और सुबह होने पर वह टोपी उल्टी पड़ गई। और सुबह होने पर वह टोपी उल्टी पड़ गई, अर्थात तारे दिखाई नहीं दे रहे, अर्थात तारे दिखाई नहीं दे रहे। अगला क्वेश्चन है फिफ्थ वाला, कवि आकाश में चाँद के गिर जाने की आशंका कैसे व्यक्त करता है? कवि आकाश में चाँद के गिर जाने की आशंका कैसे व्यक्त करता है? लिखना है इसमें। कवि आकाश में, कवि आकाश से चाँद के गिर जाने की आशंका व्यक्त करता है। कवि आकाश से, आंसर में लिखना है, कवि आकाश से चाँद के तारे गिर जाने की आशंका करता, व्यक्त करता है, व्यक्त करता है। क्योंकि सुबह होने पर, क्योंकि सुबह होने पर जब चाँद छिपने लगता है, जब चाँद छिपने लगता है, तब ऐसा प्रतीत होता है कि, तब ऐसा प्रतीत होता है कि चाँद अब गिरने वाला है, चाँद अब गिरने वाला है, चाँद अब गिरने वाला है। अगला क्वेश्चन है, इस कविता का कोई अन्य शीर्षक बताइए। इसमें क्या, इसमें क्या है शीर्षक? इसका शीर्षक क्या है? अपनी बिटिया के लिए। तो हम इस कविता को पढ़ने के बाद हम ये शीर्षक बना सकते हैं कि कविता का शीर्षक क्या होना चाहिए। दूसरा शीर्षक हम मान सकते हैं प्राकृतिक दृश्य या प्राकृतिक सौंदर्य। इस कविता का अन्य शीर्षक आंसर में लिखिएगा, इस कविता का अन्य शीर्षक प्राकृतिक दृश्य भी मान सकते हैं। इस कविता का अन्य शीर्षक प्राकृतिक दृश्य भी मान सकते हैं। उसके बाद है, कविता के निम्नलिखित अंशों का सरलार्थ कीजिए। ये कविता मैंने आपको पढ़ा दी है और इस कविता का आपको क्या करना है, अर्थ स्पष्ट करना है, सरलार्थ आपको खुद को करना है। ठीक है, आगे के लेसन की बात हम कल करेंगे। धन्यवाद।